पैसे से सच और झूठ का निर्णय नहीं कर सकते कि उनके पास पैसे ज्यादा हैं एलोपैथी वालों के पास में, तो उनका सच हो जाएगा।
आखिर ऐसा क्या हुआ होगा कि baba ramdev जो योगा सिखाते हैं, सरकार भी उनके पीछे पड़ गई, सुप्रीम कोर्ट भी उनके पीछे पड़ गया और उनके ऊपर बैन लगाने तक की बात आ गई, 1 करोड़ रुपए का जुर्माना हर एक एड पे लगाने तक की बात आ गई। उन्होंने कैंपेन लॉन्च किया पतंजलि जैसी बड़ी कंपनी के खिलाफ, स्पेशली पतंजलि आयुर्वेद के अंडर में जो दिव्या फार्मेसी नाम से जो प्रोडक्ट्स बनते हैं उनके खिलाफ। पतंजलि के लगभग 82 में से 32 प्रोडक्ट क्वालिटी में फेल हो गए। दोस्तों, पतंजलि के बहुत सारे प्रोडक्ट्स लगातार टेस्ट में फेल हो रहे हैं। बिना किसी रिसर्च के, बिना किसी बुनियाद के दूसरी कंपनी के प्रोडक्ट को कार्सिनोजेनिक बताना यानी कि कैंसर कर देने वाला और खुद के प्रोडक्ट्स का टेस्ट फेल हो जाना, एलोपैथिक साइंस के ऊपर आरोप लगाना और खुद के आंवला जूस जैसे प्रोडक्ट का सीएसडी कैंटीन में एडवर्स रिपोर्ट आने के बाद बैन हो जाना, सब स्टैंडर्ड मस्टर्ड ऑयल का बेचना, बिना एफएसएसएआई अप्रूवल के इंस्टेंट नूडल्स को बेचना, ministry of AYUSH, prime minister office और यहां तक कि सुप्रीम कोर्ट के आदेशों का भी कोई फायदा ना होना, बिना परमिशन के कोरोनिल किट बना के कोविड को ठीक करने का दावा करना, मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट करके लोगों को गुमराह कर देना, फिर भी कोई बाल भी बांका नहीं कर पा रहा है पतंजलि का। दोस्तों, 2-3 दिन पहले न्यूज आई कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने baba ramdev और पतंजलि के खिलाफ एक्शन लेने के लिए कहा है due to misleading ads. Misleading ad का मतलब यह है कि झूठे मूठे विज्ञापन दिखा के लोगों को गुमराह करना और उन्हें मजबूर करना उस प्रोडक्ट को खरीदने के लिए। जिन लोगों को नहीं पता उनको मैं बता दूं कि पतंजलि एक मल्टीनेशनल और मल्टी इंडस्ट्री कंपनी है जो कि हरिद्वार में बेस्ड है। जो लोग चैनल पे नए हैं उन्हें मैं बता दूं कि मेरा नाम है lieutenant colonel Digvijay Singh, Indian army retired, certified physical trainer, certified sports nutritionist, certified dietitian और fitness author and health coach. और यहां पर मैं बातें करता हूं अपनी और अपनी फैमिली से जुड़ी हुई हेल्थ और फिटनेस से संबंधित सभी बातों के बारे में। तो दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को। आखिर ऐसा क्या हुआ होगा कि baba ramdev जो योगा सिखाते हैं, सरकार भी उनके पीछे पड़ गई, सुप्रीम कोर्ट भी उनके पीछे पड़ गया और उनके ऊपर बैन लगाने तक की बात आ गई, 1 करोड़ रुपए का जुर्माना हर एक एड पे लगाने तक की बात आ गई। असल में ये सब शुरू हुआ था मार्च 2018 में, जब डॉक्टर बाबू, जो कि केरला के कन्नूर में एक नेत्र विशेषज्ञ हैं, उन्होंने कैंपेन लॉन्च किया पतंजलि जैसी बड़ी कंपनी के खिलाफ, स्पेशली पतंजलि आयुर्वेद के अंडर में जो दिव्या फार्मेसी नाम से जो प्रोडक्ट्स बनते हैं उनके खिलाफ, जिसमें सबसे पहले दिव्या आईग्रिट गोल्ड और दूसरे आई प्रोडक्ट्स जो क्लेम करते थे कि ग्लूकोमा और नाइट ब्लाइंडनेस जैसी बीमारियों को भी वो दवाइयों से ठीक किया जा सकता है, उसके एडवर्टाइजमेंट पर डॉक्टर बाबू ने कंप्लेन की और आरटीआई भी फाइल की।
और आई ग्रिट का प्रयोग करके हमने उन लाखों भाई बहनों को जिनकी आंखों की रोशनी से चली गई थी, उनको हमने दृष्टि प्रदान की है।
उसके बाद उत्तराखंड सरकार ने पतंजलि के पांच प्रोडक्ट्स को प्रोडक्शन के लिए रिव्यू करने को आदेश दिया, जिसमें diabetes, eyes, blood pressure, thyroid और कोलेस्ट्रॉल को ठीक करने की दवाइयां शामिल थी। लेकिन उसके बाद भी एडवर्टाइजमेंट एक्ट के लगातार वायलेशन होते रहे पतंजलि के द्वारा। पहले भी बहुत बार 900 से भी ज्यादा प्रोडक्ट बनाने वाली पतंजलि जैसी कंपनी के खिलाफ बहुत बार कंप्लेन हो चुकी है, कभी क्वालिटी फेलियर के लिए और कभी मिस ब्रांडिंग के लिए। और इन बातों को लेकर कई बार कोर्ट द्वारा उन्हें फटकार भी लगाई जा चुकी है। पतंजलि के लगभग बयासी में से बत्तीस प्रोडक्ट क्वालिटी में फेल हो गए। साल 2016 में गाय का शुद्ध घी फूड सेफ्टी टेस्ट में फेल हो चुका है। यही नहीं, कोरोना काल में भी पतंजलि द्वारा दावा किया गया था कि उन्होंने कोरोना को ठीक करने की एक दवाई बना ली है जिसे कोरोनिल के नाम से बेचा गया था, जिस पर आईएमए इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने मिस ब्रांडिंग का आरोप लगाया था। पहले भी एलोपैथिक साइंस के खिलाफ बाबा रामदेव ने कुछ ऐसे स्टेटमेंट दिए जिससे आयुर्वेदिक वर्सेस एलोपैथिक की जंग छिड़ गई थी,
पैसे से सच और झूठ का निर्णय नहीं कर सकते कि उनके पास पैसे ज्यादा हैं एलोपैथी वालों के पास में, तो उनका सच हो जाएगा। उनके पास हॉस्पिटल ज्यादा है, उनके पास डॉक्टर्स ज्यादा है, या उनकी आवाज ज्यादा सुनी जाती है।
जिसके बाद इंडियन मेडिकल एसोसिएशन पहुंचा सुप्रीम कोर्ट। 21 नवंबर 2023 को सुप्रीम कोर्ट ने वार्निंग दी पतंजलि को कि अगर मिसलीडिंग ऐड करोगे तो एक करोड़ की पेनल्टी लगेगी हर प्रोडक्ट के ऊपर।
सुप्रीम कोर्ट ने बाबा रामदेव के पतंजलि प्रोडक्ट पर फटकार लगाते हुए कहा, आज से किसी भी तरह के झूठे दावे और विज्ञापन पर एक करोड़ रुपयों का जुर्माना लगाया जाएगा। बाबा रामदेव हमेशा से अपनी आयुर्वेदिक पतंजलि दवाइयों से कोरोना के अलावा cancer, AIDS, high BP, sugar और दीगर कई बड़े बीमारियों को ठीक करने का दावा कर विवादों में नजर आए हैं। बाबा रामदेव ने हमेशा से एलोपैथिक मेडिसिन को नीचा दिखाते हुए अपने प्रोडक्ट को प्रमोट करने की कोशिश की है। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने बाबा रामदेव के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दाखिल किया था, जिस पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा, पतंजलि आयुर्वेद को अपने सभी झूठे विज्ञापन और बेबुनियाद दावों को तुरंत बंद करना होगा। आज से सुप्रीम कोर्ट पतंजलि के हर प्रोडक्ट पर नजर रखेगी और अगर किसी तरह के झूठे दावे और विज्ञापन दिखाई दिए तो एक करोड़ रुपयों का जुर्माना लगाया जाएगा। आज से पहले कोरोना वायरस के टाइम बाबा रामदेव ने दावा किया था कि इनकी दवाई से कोरोना वायरस जड़ से खत्म हो सकता है। रामदेव के इस झूठे दावों पर तुरंत रोक लगाई गई थी और पतंजलि ने एफएसएसएआई से लाइसेंस लिए बगैर इंस्टेंट नूडल्स लॉन्च किया था, जिसके बाद फूड सेफ्टी नियम तोड़ने के आरोप में बाबा रामदेव को लीगल नोटिस भेजी गई थी। पतंजलि के आंवला जूस को भी कैंटीन स्टोर डिपार्टमेंट की जानिब से अनफिट बताया गया था।
दोस्तों, एडवर्टाइजमेंट का कंट्रोल भी मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंडर में आता है और मिनिस्ट्री ऑफ आयुष का काम क्या है वो आपकी स्क्रीन पे है। ये रिस्पॉन्सिबल है research and propagation of traditional medicine के लिए। मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने पतंजलि को इलीगली अपने प्रोडक्ट्स का प्रमोशन करने के लिए मना किया है और खासतौर से डायबिटीज, लिवर और हार्ट डिजीज जैसी बीमारियों को ठीक करने के लिए जो उनके प्रोडक्ट्स हैं जैसे कि लिपिडोम, लिवोग्रिट और लिवामृत, उस पर एक्शन लेने को कहा है। अब आप सोच रहे होंगे कि इतने सारे एक्शंस लिए जा रहे हैं कोर्ट के द्वारा, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के द्वारा, pmo ऑफिस ने, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने भी ये आदेश दिया है कि उनके ऊपर कड़ी से कड़ी एक्शन लिया जाए। तो इतने सालों से ये मुद्दा चला रहा है। 2016, 2015 में भी उनके ऊपर काफी कुछ बैन लगा था, उनके प्रोडक्ट भी फेल होते हुए आ रहे हैं। तो ऐसा क्या हो सकता है कि अभी तक भी इनके प्रोडक्ट्स को बैन नहीं किया जा रहा? वीडियो में आगे बताऊंगा। अगर आप मेरे साथ वीडियो में यहाँ तक बने हुए हैं तो आई रियली अप्रिशिएट इट, और अगर अभी तक आपने वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया तो इमीडिएटली कर लीजिए सब्सक्राइब। आगे बात करते हैं कि baba ramdev किस तरीके से बाकी कंपनियों को खराब बता करके अपनी कंपनी का प्रमोशन करते हैं। ऐसा ही कुछ हुआ मस्टर्ड ऑयल यानी कच्ची घानी के तेल के बारे में, जब उन्होंने कहा कि बाकी सारी कंपनीज तेल में मिनरल ऑयल मिलाती हैं जो कि कार्सिनोजेनिक है, यानी कि उससे कैंसर होता है। तो राजस्थान सरकार ने उनके 5 सैंपल उनके तेल के टेस्ट किए अलवर की एफएसएसएआई लैब में, और रिजल्ट ये रहा कि उनके पांचों के पांचों सैंपल टेस्ट में फेल हो गए। इसी तरीके से उन्होंने एक दावा किया था पतंजलि का जो केश कांति ऑयल है कि बाकी सारे ऑयल्स में कार्सिनोजेनिक ऑयल मिक्स होता है और हमारे में नहीं होता है, और वहां पर भी उन्हें काफी फटकार लगी थी। दोस्तों, पतंजलि के बहुत सारे प्रोडक्ट्स लगातार टेस्ट में फेल हो रहे हैं बिना किसी रिसर्च के, बिना किसी बुनियाद के। दूसरी कंपनी के प्रोडक्ट को कार्सिनोजेनिक बताना यानी कि कैंसर कर देने वाला, और खुद के प्रोडक्ट्स का टेस्ट फेल हो जाना, एलोपैथिक साइंस के ऊपर आरोप लगाना और खुद के आंवला जूस जैसे प्रोडक्ट का सीएसडी कैंटीन में एडवर्स रिपोर्ट आने के बाद बैन हो जाना, सब स्टैंडर्ड मस्टर्ड ऑयल का बेचना, बिना एफएसएसएआई अप्रूवल के इंस्टेंट नूडल्स को बेचना, ministry of AYUSH, prime minister office और यहां तक कि सुप्रीम कोर्ट के आदेशों का भी कोई फायदा ना होना, बिना परमिशन के कोरोनिल किट बना के कोविड को ठीक करने का दावा करना, मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट करके लोगों को गुमराह कर देना, फिर भी कोई बाल भी बांका नहीं कर पा रहा है पतंजलि का। कहीं इसका कारण पैसा तो नहीं? तो जरा पैसों की भी बात कर लेते हैं। दोस्तों, 2016 में Patanjali fastest growing FMCG company बनी, जिसकी वैल्यू रही 3000 करोड़ रुपए। पतंजलि का रेवेन्यू चार्ट मैं आपकी स्क्रीन पर लगा देता हूं। 2010-11 में 1000 करोड़ रुपए से शुरू होकर 2019-20 में 30,000 करोड़ तक का रेवेन्यू पहुंचा दिया पतंजलि कंपनी ने। और दोस्तों 2022-23 का जो रेवेन्यू है पतंजलि का वो है 45,000 करोड़ रुपए। और अगर baba ramdev की प्रेडिक्शन को हम माने तो अगले 5 साल में कंपनी का रेवेन्यू 1 लाख करोड़ रुपए तक हो सकता है। तो दोस्तों, क्या ये एक वजह हो सकती है कि कंपनी का कोई बाल भी बांका नहीं कर पा रहा? आपको क्या लगता है, मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। इतने एक्यूजेशंस और कंप्लेंट्स के बाद पतंजलि कंपनी का फ्यूचर में क्या होगा ये तो अभी कह नहीं सकते, लेकिन मैं अपनी Kilo Fitness फैमिली को इतना जरूर बताना चाहता हूं कि जब भी कोई प्रोडक्ट मार्केट से खरीदें तो थोड़ी बहुत रिसर्च जरूर कर लें। और अगर सप्लीमेंट्स को लेकर आपको कोई भी डाउट है या किसी भी किस्म का सवाल है तो मुझे इस नंबर पे व्हाट्सएप करके जरूर पूछें।
मैं आपको जवाब दूंगा फ्री में। दोस्तों, मुझे हर एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, मेरी कोई टीम नहीं है, मैं अकेला ही सब कुछ करता हूं। तो अगर आपको वीडियो जरा सा भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को कर लें इमीडिएटली सब्सक्राइब। अगले वीडियो तक के लिए जय हिंद।